Jai Hind साथियों, स्वागत है आप सभी का अपने YouTube channel free knowledge 1998 पर। साथियों, आज के इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं आर्मी में बार बार पूछे जाने वाले साइंस के क्वेश्चनों के बारे में। तो साथियों, ये क्वेश्चन आपके लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट रहने वाले हैं, तो इन क्वेश्चनों को आप मिस नहीं कीजिएगा, क्योंकि ये क्वेश्चन आपको आगामी आर्मी की परीक्षा में भी देखने को मिल सकते हैं। तो ये जीएस के बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, तो आप इसको याद जरूर कर लीजिएगा और नोट डाउन कर लीजिएगा, क्योंकि ये जीएस के क्वेश्चन बहुत ही इंपॉर्टेंट रहने वाले हैं। तो चलिए दोस्तों, अब स्टार्ट करते हैं कि वो कौन-कौन से साइंस के बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन हैं जो कि बहुत बार-बार पूछे जाते हैं। तो चलिए दोस्तों, स्टार्ट करते हैं वीडियो को। पहले वीडियो स्टार्ट करने से पहले आपको कहना चाहूँगा, यदि आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कर लीजिएगा। तो चलिए दोस्तों, वीडियो स्टार्ट करते हैं। पहला क्वेश्चन है साथियों, पौधे नाइट्रोजन ग्रहण करते हैं। इस ऑप्शन आपको स्क्रीन पर दिख रहे हैं, ऑक्सीजन के रूप में, नाइट्रेट के रूप में, कार्बन डाइऑक्साइड के रूप में और इनमें से कोई नहीं। तो साथियों, पौधे जो है नाइट्रोजन को नाइट्रेट के रूप में ग्रहण करते हैं, तो इसका आंसर हो जाएगा आपका नंबर दूसरा, नाइट्रेट के रूप में। ठीक है साथियों, सेकंड क्वेश्चन है, पादपों में जल तथा खनिज लवणों का संचालन होता है। तो आपके पास ऑप्शन दिए हुए हैं, नंबर पहले नंबर पर दिया हुआ है फ्लोएम द्वारा, जाइलम द्वारा, नाइट्रोजन द्वारा, ऑक्सीजन द्वारा। चार ऑप्शन दिए हुए हैं, एक बार क्वेश्चन को आप ध्यान से पढ़ लीजिएगा। पादपों में जल तथा खनिज लवणों का संचालन होता है, तो ठीक है, इसका जो आंसर आपका रहने वाला है साथियों, नंबर दूसरे नंबर का आंसर आपका करेक्ट रहने वाला है। दूसरे नंबर में क्या है, जाइलम द्वारा। पादपों में जल तथा खनिज लवणों का संचालन जाइलम के द्वारा होता है। ठीक है, तो इस क्वेश्चन का आंसर हो जाएगा जाइलम के द्वारा। तीसरा क्वेश्चन है साथियों, प्लाज्मोडियम परजीवी है। प्लाज्मोडियम परजीवी है, ऑप्शन आपके आपको स्क्रीन पर दिख रहे हैं। चार ऑप्शन है, बुखार का, मलेरिया का, हैजा का और इनमें से कोई नहीं। तो साथियों, प्लाज्मोडियम परजीवी होता है किसका होता है, मलेरिया रोग का। तो इसका आंसर क्या हो जाएगा साथियों, नंबर दूसरा, मलेरिया रोग का। एक बात एक, एक और मैं इंपॉर्टेंट चीज़ बता दूं साथियों, प्लाज्मोडियम परजीवी चार प्रकार के होते हैं, चार प्रकार के प्लाज्मोडियम परजीवी होते हैं। ठीक है, तो आपको ये एक और क्वेश्चन आपको बनता है कि प्लाज्मोडियम परजीवी कितने प्रकार के होते हैं। प्लाज्मोडियम परजीवी चार प्रकार के होते हैं और प्लाज्मोडियम परजीवी मनुष्य को सबसे ज़्यादा खतरनाक कौन से कौन सा परजीवी करता है, फैल्सीफेरम। ठीक है, फैल्सीफेरम जो होता है परजीवी बहुत ज़्यादा प्रभावित करता है, कौन सा, फैल्सीफेरम। तो ये आपको परीक्षा में पूछ भी सकता है कि कौन सा प्लाज्मोडियम परजीवी है जो मनुष्य को सबसे ज़्यादा खतरनाक या सबसे ज़्यादा दिक्कतें पैदा करता है, वो कौन सा है, फैल्सीफेरम। तो ये आपका क्वेश्चन हो जाएगा और आंसर इसका क्या हो जाएगा, मलेरिया रोग का। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन आपको है, मलेरिया रोग का वाहक होता है। ठीक है, मलेरिया रोग का वाहक होता है, आपको ऑप्शन दिए हुए हैं सीसी मक्खी, मादा एनाफिलीज मच्छर, दोनों और इनमें से कोई नहीं। तो साथियों, मादा एनाफिलीज मच्छर आपको सभी को पता है, मादा एनाफिलीज रोग मादा एनाफिलीज मच्छर के काटने से होता है। तो इसका आंसर क्या हो जाएगा, नंबर दूसरा, मादा एनाफिलीज मच्छर। पाँचवें नंबर का क्वेश्चन है साथियों, मलेरिया रोग से शरीर का कौन सा अंग प्रभावित होता है? ठीक है, मलेरिया जो होता है इंसानों में, तो वो इंसानों के कौन से अंग को प्रभावित करता है? ऑप्शन है यकृत को, प्लीहा को, गुर्दे को और फेफड़े को। तो जो मलेरिया रोग होता है साथियों, अपने शरीर में प्लीहा को प्रभावित करता है। किसको? प्लीहा को। तो इसका कौन सा आंसर हो जाएगा? नंबर दूसरे नंबर का आंसर हो जाएगा प्लीहा। ठीक है साथियों, छठवें नंबर का क्वेश्चन है, आपको मैं बता दूं साथियों, इसमें तीन चार क्वेश्चन ऐसे हैं जो कि बहुत ज़्यादा परीक्षा में पूछे जाते हैं। ठीक है, तो आप इसको ज़रूर से याद कर लीजिएगा। छठवें नंबर का क्वेश्चन आपको स्क्रीन पर दिख रहा है, पादपों में बना खाद्य पदार्थ पौधों की विभिन्न अंगों में पहुंचता पहुंचता है, तो किसके द्वारा पहुंचता है साथियों? आपको ऑप्शन दिए हुए हैं जाइलम के द्वारा, नाइट्रोजन के द्वारा, ऑक्सीजन के द्वारा और फ्लोएम के द्वारा। ठीक है, तो जो होता है साथियों, पादपों में खाद्य पदार्थ पौधे के विभिन्न अंगों में कौन पहुंचाता है? कौन? फ्लोएम। फ्लोएम है साथियों जो पौधे खाद्य पदार्थों को विभिन्न अंगों तक पहुंचाता है। इसका आंसर क्या हो जाएगा? नंबर चौथे का फ्लोएम के द्वारा। सातवें नंबर का क्वेश्चन है साथियों, किस यंत्र द्वारा तने की वृद्धि दर मापी जाती है? ये क्वेश्चन बहुत ही इंपॉर्टेंट है, क्योंकि आर्मी में एक ना एक ऐसा है मीटर पूछा जाता है आपको, कोई भी हो, चाहे पारे पारा का हो, किसी का भी थर्मामीटर पारे किसी का भी हो, आपको ये क्वेश्चन देखने को मिल सकता है मीटरों के बारे में। तो इसका क्वेश्चन आप ध्यान से पढ़िएगा कि किस यंत्र द्वारा तने की वृद्धि दर मापी जाती है। ऑटोमीटर द्वारा, ऑक्सीजनोमीटर द्वारा, सिक्योर मीटर द्वारा और इनमें से कोई नहीं। तो इसका आंसर जो होगा साथियों, तने की वृद्धि ऑक्सीजनोमीटर द्वारा मापी जाती है। तो इसका आंसर क्या हो जाएगा? नंबर दूसरे का एक्सोनोमीटर। ठीक है, आठवें नंबर का क्वेश्चन आपको स्क्रीन पर दिख रहा है, तो इसका क्वेश्चन क्या है साथियों? आत्महत्या की थैली कहा जाता है। ये बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, मैं इसको बता देता हूँ आपको, बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है ये। आत्महत्या की थैली कहा जाता है। ऑप्शन आपको दिए हुए हैं राइबोसोम को, लाइसोसोम को, माइटोकॉन्ड्रिया को, उपरोक्त सभी को। तो इसका जो आंसर होने वाला है साथियों, इसका आंसर होने वाला है लाइसोसोम को। नंबर दूसरे नंबर का इसका आंसर होने वाला है लाइसोसोम को। इसके बारे में कुछ जानकारी दे दूं साथियों, लाइसोसोम की खोज की थी C D Dube, C D Dube ने लाइसोसोम की खोज की थी। और एक और मैं आपको बता दूं कि लाइसोसोम का निर्माण कहाँ होता है? गाल्जी कॉय में, गाल्की गाल्की कॉय में इसका निर्माण होता है। ये दो क्वेश्चन बहुत ही इंपॉर्टेंट है। इसकी खोज किसने की थी? सी डी दुबे ने। और इसका निर्माण कहाँ होता है? गाल्की कॉय में। ये दोनों को आप अच्छे से याद रख लीजिएगा, क्योंकि ये तीनों क्वेश्चन में एक न एक क्वेश्चन आपको आगामी परीक्षा में देखने को मिल सकते हैं। ठीक है साथियों, नंबर नौवें नंबर का आपका जो क्वेश्चन है, पेप्सिन एक उदाहरण है। ठीक है, पेप्सिन किसका उदाहरण है? प्रोटीन का, हार्मोन का, एंजाइम का या इनमें से कोई नहीं का। तो पेप्सिन उदाहरण किसका है साथियों? नंबर तीसरा इसका आंसर हो जाएगा एंजाइम का। पेप्सिन उदाहरण है एंजाइम का। पेप्सिन एंजाइम का एक उदाहरण होता है साथियों जो भोजन, भोजन प्रोटीन को पेप्टाइड में बदलता है। ठीक है, भोजन प्रोटीन को पेप्टाइड में बदलता है कौन? पेप्सिन एंजाइम जो होता है भोजन प्रोटीन को पेप्टाइड में बदलता है। तो ये हो गया आपका नौवें नंबर का क्वेश्चन और इसका आंसर क्या हो जाएगा? एंजाइम। दसवें नंबर का क्वेश्चन आपके पास स्क्रीन पर दिख रहा है साथियों, ये भी बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। इसको भी एक बार Indian Army की परीक्षा में देखा गया है कि दूध में कौन सा विटामिन नहीं पाया जाता है। आपको ऑप्शन दिए हुए हैं vitamin A, vitamin B, vitamin C और इनमें से कोई नहीं। तो साथियों इसका जो आंसर होने वाला है, दूध में विटामिन सी नहीं पाया जाता है। कौन सा? Vitamin C. तो इसका आंसर क्या हो जाएगा नंबर तीसरे नंबर का कि दूध में विटामिन सी नहीं पाया जाता है। लास्ट क्वेश्चन है साथियों, टॉक्सिन। लास्ट क्वेश्चन आपको स्क्रीन पर दिख रहा है, टॉक्सिन एक प्रकार का होता है। क्या होता है टॉक्सिन? टॉक्सिन एक प्रकार का होता है प्रोटीन, हार्मोन, एंजाइम, जहरीला पदार्थ। तो साथियों इसका आंसर आपको कमेंट बॉक्स पर देना है। आप इस आंसर का आ, इस, आपका इस, आपको इस क्वेश्चन का आंसर कमेंट बॉक्स पर देना है कि क्या होगा करके। ठीक है, तो साथियों ये इस क्लास को मिस नहीं कीजिएगा, बहुत अच्छे इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है ये, इसको याद जरूर कर लीजिएगा। और साथियों मैं अपने ये Indian Army के जीके के इंपॉर्टेंट मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन हर दिन सुबह आठ बजे अपलोड करता हूँ अपने इस यूट्यूब चैनल पर, तो आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा और डेली इसको क्विज खेलिएगा साथियों, क्योंकि आपके लिए आगामी परीक्षा के लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट रहने वाले हैं ये क्वेश्चन। और साथियों वीडियो को लाइक ज़रूर कीजिएगा, क्योंकि मैं भी इससे मोटिवेट होता हूं और आपके लिए बहुत ही और अच्छी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन लेकर आऊँगा नेक्स्ट वीडियो में। अभी तक साथियों आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब कर लीजिएगा और साथियों बेल आइकन को दबाना ना भूलिएगा, ताकि मैं जो भी नेक्स्ट वीडियो आए तो उसकी अपडेट आपको सही समय पर मिलती रहे। Jai Hind, जय भारत।